आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दो तरह की कोफी बिल्कुल कैफे स्टाइल की जैसे मार्किट में कैफेस में मिलती है केफे स्टायल्स की कॉफी हम लोगों को बहुत ही डिलिश findet 270 लगती है क्योंकि वो इतने अचे से देकोरेट करी होती और इतनी डिलिशस होती है कि हम लोगों मन ही नहीं करता कि हम उसे छोड़ दे आज मैं आपको इस वीडियो में दो तुरह की इंस्टेंट कॉल्ड कॉफी बताऊंगी एक ओरियो कॉल्ड कॉफी और दूसरी क्लासिक कॉल्ड कॉफी अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीचिएगा वैलकॉम तो रुचिकाज गूट फूट तो चलिए फिर फटा फट कोल कॉफी बनाते हैं इसके लिए हम सबसे पहले अपने ग्लासिस और मॉक्स को डेकोरेट करेंगे जिसे कैफेस में डेकोरेट करते हैं यहाँ प जिसमें काफी वह बहुत ही सुन्दर लगते हैं देखने में अब हम यहाँ पर एक मॉक्त को औरियो को जो क्रश होता है वह मैंने लिया है उपर वले हिस्से को उससे कोट कर देंगे क्योंकि हम यहाँ पर औरियो कॉफी बना रहे हैं और इसको फ्रिच में रख देंगे चल यह ऑप्शनल है बट इससे टेस्ट बहुत डिलिशियस होता है और साथ ही साथ यहाँ पर डेट कप के असवस ठंडा दूद आड़ करेंगे अब हम इसे लिड लगा के अच्छे से ब्लेंड करेंगे जब तक यह स्मूथ प्यूरे नहीं बन जाता देखिए बन गई ना हमा गार्णिश कर सकते हैं साथी साथ क्रश्ट ओरियो एड करेंगे तो लीजिए हो गई तयार हमारी कैफे स्टाइल ओरियो कोल्ड कॉफी चलिए अब बनाते हैं क्लासिक कोल्ड कॉफी वो भी कैफे स्टाइल में यहाँ पर एक ब्लेंडिंग जार में मैंने आइस क्यूब से करेंगे मैं यहां पर डेट कप दूद ले रही हूं इससे दो सर्विंग्स निकलेंगे अब हम इसे लिड लगा के कवर करेंगे और एक स्मूथ प्यूरे बनाएंगे तो लीचे बन गई हमारी क्लासिक कोल्ड कॉफी रेडी इसको अब हम अपने चॉकलेट डेकॉरेटेड ज और चॉकोपसेट कर रहे हूं तो लीचे बनन के तैयार हो गई हमारी क्लासिक कोल्ड कॉफी और साथ ही साथ हमारी ओर्यो कोल्ड कॉफी दो तरह की कॉफी केफेस्ट्राइल में देखा है ना केफेस्ट्राइल कॉफी घर में बनाना कितना ही असं वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा चलिए फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ बाबाई